लो दोस्तों आप सबीक साथ स्वाधत हैं हमारी यूर्क्यू चैनल मल्टी टेक्स संद्री में चली मैं आज आप रोती फ्रेट से रिजिनिंग का भी कोशन लेकर आएंगू चली कोशन नमर बन है एक विजिस्ट कोड वाथा में बूप को 86 तखा रिड को 56 लिखा जाता है इस कोड वाथा में गुड को किस प्रकार लिखा जाएगा तो फिर आप हम लोग क्या करेंगे, देखते हैं कि बूक का 86 कैसे है और रिट से 56 कैसे आया है सबसे पहले हम देखते हैं बूक बी कितने नमबर पे आता है तो दो नमबर पे आता है दो नमबर पे ओ कितने नमबर पे आता है तो 50 नमबर पे आता है ये भी ओ कितने नमबर पे आता है 50 नमबर पे आता है और K कितने नमबर पे आता है? 11 नमबर पे आता है. अगर हम लोग इसको add कर दें, तो क्या हो जाएगा? 15, 15, 30, attain 11, 31, 2, sorry, 41, 2, 43 है, 43. लेकिन 86 में है, अगर हम लोग 43 को into 2 कर देते हैं, तो हमारा 86 आ जाता है. आगे, अगर हम भूख को इस खोट भाज़ा में लिखे और into 2 कर दिये, तो हमेरा 86 आ गया. इसी प्रकार अगर हम लोग read को करके देखते हैं, कि read को, R कितने नमबर पे आता है? 18. E कितने नमबर पे आता है? 5. A कितने नमबर पे आता है? 1. और D कितने नमबर पे आता है? 4. इसको अगर add कर दिन तो क्या हो जाएगा? 5 आप 4, 9 10 और 18 28 28 इंटू अगर हम लोग 2 करते हैं तो हमारा क्या आजाता है? 56 आजाता है तो इसी प्रकार जैसे हम लोग book का निकालें और read का निकालें वैसे हम लोग good का भी निकाल लेंगे good का क्या है? G कितने नमबर पे आता है? G कितने नमबर पे आता है? तो G आता है 7 नमबर पे और O कितने नमबर पे आता है? 50 नमबर पे ये भी O 15 नमबर पे और D कितने नमबर पे आता है? तो 4 नमबर पे आता है इसको हम लोग add कर लें और इंटू 2 कर लेंगे जिसको एड करेंगे तो 50, 50, 30 और 7, 37 और 4 क्या हो जाएगा 41 और 41 इंटू 2 करेंगे तो हमारा आंसर क्या हैगा 82 जो option B में हमारा 82 दिया हुआ है आप लोगों अच्छी तरह से ये समझ में आ रहा होगा इस प्रकार का question अगर आपको किसी की exam में पूछा जाए तो आप इजली solve कर सकते हैं और हाँ अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्रेज लाइक कीजिए, सेर कीजिए, सस्क्राइब कीजिए ठीक है प्रेंट चलिए अब हम लोग आतरे question number 2 में question number 2 कह रहा है नीचे दो सब्द दिये गए हैं और इन सब्दों के अच्छों का पर्योग करके निम लिखित में से कौन सा सब्द बनाया जा सकता है देखिए, यहाँ पे दो सब्द दिया हुआ एक प्रेज और एक लीड दो सब्द को मिला कर क्या बनाया जा सकता है तो सबसे पहले आप लोग सब्द मिला सकता है या फिर एक बाद पढ़ लिए कि किसमें कौन सा लेटर आ रहा है और किसमें क्या नहीं आ रहा है अगर हम दो एक-एक मिला कर बैठ जाए तो उन्हों को बहुत टाउम लग जाएगा जb इसमें पी आ cog तो इसमें सीर्सपैक्ट में सी आ रहा है लेकिन इस दो में सी नहीं है ये जो दो हमारा दिया हो इसमें सी करूत लेबल नहीं है तो ये नोहीं होगा कुछ सब बनेगा अगर आप पे स्ट्री को देखते हैं रिस्पेट में तो नहीं है कि इसमें देख रहे हैं वाई वाई एक ऐसा लेटर है चिस दूनों वाट में दियाओ वाड में वाई नहीं है तो यह हमारा सब कुछ वार्ड सब टोर्टर लेटर यह सबसे मिलकर एस प्रेट में आ रहा है लेकिन पहले हम लोग इबलेंट भी देख लेते हैं जिसमें भी दिया हो और भी इस दोनु वार्ड में से किसी में नहीं है तो हमारा राइट अंसर हो जाएगा अगर ऐसा पोशन कीसी भी एक्जाम में आ तो आप लोग ईसली सोनगे सकते हैं और प्रीज इसकीप नहीं कीजिएगा चली हम लोग नेक्स पोशन में चलते और आप लोग लाइक शस्क्राइब करते रहे हैं अगर नहीं कोशन नंबर थी देखते हैं नीचे टीगी प्रशन क सही will आरेख बताए क्या दिया हुआ है प्रित्वी आकास गंगा ब्रह्मान अब बोल रहा है कि तीनों का आपस में कैसा रिलेशन है according to option मतलई option को देखते हुए बताई कि तीनों का आपस में कैसा प्रित्वी आकास दूंगा ब्रह्मान का कैसे रिलेशन तो सबसे पहले क्या है ब्रह्मान आपको पता होगा सबसे पहले ब्रह्मान है फिर है हमारा आकास बनगा फिर है हमारा प्रित्वी ठीक है असलब हमारा ऐसा फीगर बढ़ रहा है जोगी हमारा ऑप्शन दी में ऐसा फ ठीक है फ्रेंड आप लोगों को समझ में आड़ा अगर ऐसा कोशन दिया जाए तो बस देखना है उसका सत्पर रिलेशन आपस में कैसा है और उसका कैसा ठीक होगा बस इसली कोशन सॉल्ब हो जाएगा और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक क कमेंट करते रही चली हम लोगा खonneने कोशन नम्र कोड में कोशन आंभ पूर ए और वी बच्चे ए और बी क्या है बच्चे है हम लोग फ्यगा देख रूख पहले कोशन पढ़ने थे ऐ और भी बच्चे है A और B बच्चे है C के ठीक है मतलब C के बच्चे कोँ है A और B है यदि C माता है B की किन्तु A पुतरी नहीं है C की तो C और A में क्या सम्बंद है C और A में क्या सम्बंद है यही हम लोगों को फाइंड करना है ठीक है तो सबसे फ़ले हम लोग देख रहें कि इसमें C तो क्या है? माता है C क्या है? माता है जब A और B बच्चे है तो C जब B की माता है तो A की भी माता होंगी तो C क्या है? माता है ठीक है? और A और B इनके क्या है? बच्चे है C माता B की है किन्तु एक उत्री नहीं है एक उत्री सब्सक्राइब आपको यह बता दे यहां पर बच्चे देखकर आपको पन्दों नहीं हुई है कि लर्गा के बारे भोड़ा या लड़की के बारे भोड़ा अब तो मैं सिर्थ आप सब लोग अपने बेटा वो या बेटी सब्कू बच की बोलते हैं ठीक यह है ऐसके बोल रहे हैं है यह पुतरी नहीं है यह чаe- selling लड़का हो ओगा आ पार हुआ और भी क्या है पता नहीं अभी तो उन्रों को ने पता एंधिया कि इनले इनले Random तो C माता है और A लड़का है तो माता और ये बेटा क्या पुतरी तो होगा ना जो हमारा option C में माता और पुतरी दिखार और ये हमारा right answer होगा प्रेंड आप लोगो अची तरह समझ में आड़ा होगा प्लीज लाइक सुस्क्राइब करते लिए चलिए हमारो आपको ले चलते हैं next question चलिए हम लोग आते हैं question number 5 में question number 5 के रहिया दी 684 का value दिया 132 और 917 का दिया और 546 तो 478 प्लस 609 का क्या होगा अगर हम लोग सब्सक्राइब करने से यह होगा तो हम लोग क्या करते हैं ऐसा हम लोग बहुत सारे question बनाए करें लिंक description में डाल देंगे आपको जाके देख सकते हैं तो हम लोग क्या देखते हैं कि अगर हम लोग इसका इसमें से ही अगर चूच करके value put करके डाले तो हमारा हो सकता answer नहीं करते हैं चली हम लोग को दिखाते हैं एक का 3 दिया हुआ है 3 लिख दिए प्लस 6 का क्या लिख हुआ है 6 का value दिख लेते हैं 1 लिख दिए जीरो का क्या है तो जीरो का 6 है 9 का क्या है तो 9 का 5 है अब हम लोग इसको add करके देख लेते हैं अगर आ गया तो यह हमारा answer जो option में दिया उसी में से कोई answer होगा हम लोग add करके देख लेते हैं तो 5 और 3 add करेंगे तो 8 6 4 10 carry 1 2 1 2 4 3 1 4 ठीक है मतलब 408 हम लोग अगर इसका इसमें से लेका value put कर दी तो हमारा यह answer आ गया जो option C में है फ्रेंड आप लोग को अगर अच्छा लगना होगा वीडियो तो इसकीट नहीं कीजेगा continue watch करते रहिए और like subscribe करते रहिए चली हम लोग आपको देख देख कोशन नमर 6 में कोशन नमर 6 का नीचे दी गई प्रश्ण का सही वेल आरेक्ट बताईए अभी जस्ट में आपको थोड़ी दे पहले एक कोशन है करवाई हूं से वह सही कोशन है आप लोगों यह देखना है कि इन तीनों का आपस में क्या relation है ठीक है कोशन यह क्या है प्रित्वी शमूंद्र शूर्य आपको बताऊ कि प्रित्वी पर ही तो समूंद्र है प्रित्वी पर क्या है? समुंद्र है, लेकिन सूर नहीं है, सूर अलग है, प्रित्वी पर समुंद्र है और सूर तो अलग है, तो देखे, इस लिए में डाइग्राम ड्रॉ हो गया, प्रित्वी पर समुंद्र है, ये हो गया हमारा प्रित्वी, ये हो गया समुंद्र, और य यह हमारा राइट अंसर है और आप लोग को भी अच्छी तरह समझ में आ रहा होगा अगर आप लोग हमारा वीडियो देखते हैं तो दो मिनट वीडियो को पॉस्ट करके पहले आप लोग खुद से बनाने का कोसिस किजिए और उसके बाद आप लोग फिर वीडियो देखिए ऐसे कोशन हमेसे एक्जाम में आते रहता है ताकि आप लोग बनाईए और कमेंट करके बताईए कि आप लोग कितना कोशन सही बना है और पर्सेंटेज का भी मैं वीडियो बना चुकी है जो आपको डिस्क्रिस्ट्रिशन में देदूगी और प्लीज फ्रेंड आप लोग करते रहें कमेंट करना ना बोलिए अगर आप लोग को कुछ अलग पढ़ना है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जाके आप लोग बता सकते हैं असे रिलेटेड आप लोग वीडियो ना होगी ओके फ्रेंड बाइवाइ फिर मिलते हम लोग नेक्स्ट वीडियो में